कंटेंट अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब जरूर कर ले ना और साइड में ते कोई बेल का इकन है उस पर क्लिक करके आल को क्लिक कर देना ताकि मेरे नोटिफिकेशन वीडियो के आपको मिलते रहे और इंस्टाग्राम पे आ सकते हो कोई क्वेस्चन है कोई क्वेरी है आ अब सेकेंड सीजन की बात करेंगे इस वीडियो में हम एमेजॉन ग्रेट इनियन फेस्टिवल सेल की बात करने वाले हैं सेकेंड वाले सीजन वे वैसे तीन कार्ड्स के उपर डिसकाउंट है पहला तो अमेरिकन एक्स्प्रेस कार्ड का सो साइड में रख दो वह बहुत सा अच्छे नहीं है मैं सिंपली कहूंगा दिवाली वाले सेल का वीट करो उस तैम पे ज्यादा बैटर ऑफर्स आपको मिलेंगे इस से एटलीस से तो बैटर ही मिलेंगे तो उसका वीट कर लो लेकिन अगर आपको अभी क्या भी स्मार्ट फोन चीए तो कौन से साथ ऐसे स्म बजट में सबसे अच्छे हैं उनके उपर बात करेंगे लेकिन उसके लिए आपके पास यह दोनों काड्स होने चीए तो ही आपको आपको आफर अच्छे मिलेंगे चलते हैं वीडियो की तरफ देखते हैं कौन से 7 डील से हैं उनके बारें बात करेंगे पसंदाए लाग यह 22,000 में आप इसको ले सकते हो अच्छा है डील 6.55 इंच का आपको OLED का 90Hz का रिफ्रेश रेट वाला 10 बीट वाला डिस्पले मिलता है देखना चाहते हैं इसकी तरह देख सकते हो 22,000 में दोस्तों अगले फोन की बात करें तो यह हैं सेमसंग एलेक्सी M52 27,000 पहले 30 में लाउंच हुआ था बात में 27,000 प्राइस किया अब 26,000 कर दिया है एक हजार का प्राइस काट एंड इसके साथ 12,000 का कार्ड और एक हजार का कूपोन साड़े 30,000 में फोन मिलेगा तो यह उठा सकते हो डील बहुत अच्छी है दोस्तों आगले फोन की बात करें तो यह रेडमी नोट 10 लाइट अभी अभी लॉंच हुआ ज्यादा कुछ हाइब नहीं मचाया था उन्होंने 15,000 में इसका बेस विरेंट चार्जी भी 168 भी आया हुआ है जो की सारे ओफस लाया के आपको 11,700 मिल सकता है इसके उपर 2,000 रुपय का कूपन वाला ओफर है और 1,300 का आपको का ओफर मिलता है सेम रेडमी नोट 9 Pro था नव वही है 6.7 इंच का IPS LCD का Full HD Plus का डिस्प्ले है Snapdragon 720G है चिपसेट OctaCore का अच्छा चिपसेट है परफरमेंस अच्छा रहता है 48 मा पिक्सल का Quad गैमरा है यानि कैमरा परफरमेंस भी ठीक ठाक रहेगा 5000 अमेश की बैटरी है 30 वेट का चार्जर है सारी चीज़े मिल जाती है समझ लो Redmi Note 9 Pro ही ले रहे हो 11,700 में उस बजट के हिसाब से डील अच्छी है देखना चाहते हो इसकी तरफ देख सकते हो 1250 6250 अबका बजट अगर 6000 के आज पास अब इसकी तरफ देख सकते हो 6.5 एंच का HD प्लस का डिस्प्ले है अच्छी चीज़ है Octagor का चिप सेट है performance भी आपको अच्छी खासी देता है देन इसकी तरफ देखना चाहते हो इसकी तरफ देख सकते हो दोस्तों रेड्मी नोट 10S 15,000 में लांच हुआ था बाद में इसका प्राइज 16,000 कर दिया था फिलाल सेल में 14,000 में आ रहे कार्ड लगा होगा 12,600 में मिल जाएगा डील ठीक है अगर देखना चाते हो अभी फोन चीए तो डील अच्छी है वेट कर सकते हो तो दिवाली से इसके साथ G95 का तगड़ा चिप सेट है 64 में पिक्सल के कैमरा सेट अप है और इसके साथ 5000 में बैटरी है 30 वैड का चार्जर है सारी चीज़े मिल जाती है देखना चाहते हो रेड्मी नोट 10S की तरफ देख सकते हो 12,600 में अच्छी डील है दोस्तों इस वीडियों की सबसे अच्छी डील वन प्लस नाइन आर बहुत साई लोग पूछ रहे थे 40,000 में लॉंच हुआ था सेल में सिर्फ 37,000 में आ रहा है कार्ड लगाओगे तो 2000 रुपय का ओफ है तो 35,000 हो जाता है देन कुछ सिलेक्टेट स्मार्टफोन के ऊपर 3000 का एक्सचेंज ऑफर भी है तो लिए स्मार्टफोन आपको 32,000 के आस पास पड़ता है प्लस आपका स्मार्टफोन जो एक्सचेंज करोगे तो यह 30,000 के नीचे पड़ जाएगा मेरे इसाब से डील अच्छी है देखना चाहते हो इसकी तरफ देख सकते हो आपको 120 हर्च का फ्लर्ट एमुलेट का डिस्प स्मार्टफोन 12,000 के भी नीचे की प्रवाइज में चीए देख सकते हो इसके दरफ मैं बात कर रहा हूँ Samsung Galaxy M32 4G की 15,000 पे लॉंच वादा चार्जीबी 64GB फिलाल अभी 13,000 में है कार्ड लगाते हो 1300 का उफ हो जाएगा 11,700 में मिल जाएगा दील अच्छी है सूपर एमुले चार्जीबी 64GB अगर आपको 11,700 में मिल रहा है मेरे हिसाब से डील अच्छी है देखना चाहते हो इसकी तरफ देख सकते हो दोस्तों तो यह साथ डील से अलग अलग बजट के आपका बजट क्या है उससी सबसे आप देख लो कौन सार आपको अच्छा लगा जूरू बता चालिए कैसा लगा वीडियो जूरू बताते ना पसंद आया लाक्मेंट शेयर कर देना पसंद नहीं पसंद है दिसलाइक कर देना मुझे पता देना खूल पर सकते हो सब्सक्क्राइब कर सकते हो और इंस्टाग्राम पिरलए कोई क्वेश्चन आ है कोई पूछी है कुछ इगेल इदना है मिल टेकले वीडियो में कुछ नहीं करने साथ अप्तकेले बोस्तों